भारत की एक ऐसी तस्वीर जिससे युवा पीढ़ी अनजान है, लेकिन जब तक हम इनके गलियों में नहीं आते हमें लगता है कि ऐसी कोई बस्ती है ही नहीं, ऐसे लोग हैं ही नहीं जो ऐसे हालातों में भी जी रहे हैं। लेकिन जब हम इनकी गलियों में आते हैं, इनसे बातें करते हैं तो इनके हालात को जान पाते हैं कि ये किस तरीके से अपना जीवन यापन कर रहे हैं, कितनी मुश्किलों से ये रह रहे हैं यहाँ पे। ये जो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, इस तस्वीरों से साफ पता चल रहा है कि इनका घर जो एक बड़े नाले के किनारे बसा हुआ है, जिस जहाँ पे सामान्य व्यक्ति का दो मिनट रुकना भी काफ़ी मुश्किल है, वहाँ ये अपना घर बसाए हुए हैं, अपनी बस्ती बसाए हुए हैं और अपने परिवार के साथ रह रहे हैं। ये यहाँ पे एक या दो महीने, एक या दो सालों से नहीं रह रहे हैं, बल्कि कई सालों से यहाँ पे रह रहे हैं। जहाँ इनका कहना है कि हम पहले रोड पे भटकते थे, वहीं कुछ सरकार ऐसी भी आई जिन्होंने हमारे लिए कुछ काम किया और हमारे लिए एक ये बस्ती बना दी। वहीं आप देख सकते हैं कि ये कैसी बस्ती है जिसमें इनका घर एक प्लास्टिकों से बना हुआ है, प्लास्टिक और टूटे-फूटे लकड़ियों से इनका घर बना हुआ है। और ये ऐसी नॉर्मल प्लास्टिक नहीं है, ये एक ऐसी प्लास्टिक्स है जो कि सरकार के बैनर के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। सरकार अपने कामों को गिनाने के लिए जो सड़कों पे बड़े-बड़े बैनर लगवाती है, वो बैनर का ये प्लास्टिक है जो कि ख़राब हो जाने के बाद इनके घरों में इस्तेमाल हो रहा है। वहीं ये प्लास्टिक भी अब काफ़ी सड़ चुकी है, इसलिए ऐसा लग रहा है कि सरकार को अब अपने काम का एक नया बहाना बनाना पड़ेगा और उसके लिए एक नई बैनर बनानी पड़ेगी ताकि वो फिर से इनके कामों में आ सके। अभी इस समय जहां बाहर इतनी गर्मी है, मौसम विभाग का कहना है कि लोग अपने घरों में रहे, वहीं ये लोग जिनके शरीर पे तन ढकने के लिए कपड़ा भी नहीं है, ये बाहर रहने को मजबूर है। इनके बच्चे जो बाहर बिना कपड़ों के घूम रहे हैं, वो कैसे रह रहे होंगे? क्या इन्हें बीमारी का खतरा नहीं होगा? लेकिन इन्हें भी बीमारियां होती हैं, ये भी बीमार पड़ते हैं, इन्हें भी चाहत होती है कि हम स्कूल जाएं, सरकार की मुख्य धारा है समाज की, उससे हम जुड़ें, अपनी बातों को रख सकें, लेकिन शायद इनकी सुनने वाला भी कोई नहीं है। और ये जो बस्ती है कोई बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, ये जो patna के जहाँ पॉलिटिकल जो राजनीतिक कार्यालय है, जहाँ पे bjp का कार्यालय भी है, rjd का कार्यालय भी है और jdu का कार्यालय भी है, उससे महज दो मिनट की दूरी पे ये बस्ती बसी हुई है, जहाँ पे लोग सारे राजनेता आते हैं, अपने बातों को प्रेस कॉन्फ्रेंस कराते हैं, इतने बड़े-बड़े अब भारत को विश्व गुरु होने का दावा करते हैं, नौ साल बेमिसाल का दावा कोई सरकार करती है तो कोई कहती है कि हम विपक्ष को मजबूत कर रहे हैं। जिस भी पार्टी के नेता हों उसे क्या फ़र्क पड़ता है, लेकिन ये लोग, इन लोगों तक वो सुविधा नहीं पहुंच पा रही है जो कि इन राजनीतिक पार्टियों के कार्यालय से बस दो मिनट की दूरी पे है। वो लोग यहाँ पे अगर एक दिन भी, सप्ताह में एक दिन भी आए और इनके हालातों को जान पाए तो हो सकता है कि आने वाले वोट में उनको इनका वोट भी जाए। ये लोग दिल से उन्हें दुआ दें, उनके जीतने के लिए वो लोग उनकी जीतने की दुआ करें। इन घरों को अगर आप ध्यान से देखें तो आप देख सकते हैं कि यहाँ शौचालयों की सुविधा भी नहीं है। सरकार जहाँ साफ सुथरी समाज की बात करती है, वहाँ पे देख सकते हैं कि इनका घर ही एक कचरे के समान यहाँ पे लगाया गया है, जिसे सरकार इनको हटाने के लिए कभी भी अपने बुलडोजर लेके आएगी और साफ सफाई के नाम पे इनके घरों को ही उजाड़ के कहीं फेंक ना दे। आज़ादी के इतने सालों के बाद भी ये लोग ऐसे रहने को मजबूर है। सरकार की कोई भी परियोजना, कोई भी आरक्षण इन तक नहीं पहुँच पा रही है और ये लोग सर समाज की मुख्य धारा से भी नहीं जुड़ पा रहे हैं, शिक्षा से भी दूर हैं। इनके लिए सरकार को बहुत कुछ करने की ज़रूरत है, नहीं तो ये लोग आने वाले कई सालों तक इसी दशा में रह जाएंगे अगर सरकार इनके लिए कुछ नहीं करती है तो। इतनी गर्मी में जहां लोग एसी में रहना चाहते हैं, फ्रिज का पानी, ठंडा ठंडा पानी पीना चाहते हैं, वहीं ये लोग गंदे नाले का पानी, जो कि ये नाले से लगा हुआ, सटा हुआ है, इस नाले का प्रभाव जरूर इस टंकी पर भी पड़ता होगा और ये लोग उसी टंकी का पानी पीते हैं। शायद इन लोगों को साफ पानी भी मुहैया करना समाज के लिए एक बड़ी चुनौती बनी हुई है। अगर यहाँ पे रह रहे बच्चों को आप ध्यान से देखिए तो इनके चेहरे पे जो मासूमियत है, जो हंसी है, खुशी है, वो इनके लिए मासूमियत है, लेकिन ये सरकार के नाम पे सरकार के लिए एक तमाचा है कि सरकार इनके लिए जो भी परियोजनाएं लाती है, जो भी सुविधा लाती है, वो इन तक नहीं पहुंच पाती है। सरकार चाहे किसी की भी हो, चाहे वो केंद्र की सरकार हो या राज्य की सरकार हो, वो एक अलग ही एजेंडे पे काम करती है, अलग ही प्रचार करने में लगी रहती है। लेकिन सरकार अगर दिल से अगर इन लोगों के लिए करे तो सरकार को ये बड़े बड़े पोस्टर या बैनर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये लोग दिल से जाएंगे, उन्हें वोट देंगे, उनको एक सत्ता पे बैठाएंगे, एक पद पे बैठाएंगे और चाहेंगे कि आने वाला भविष्य भी उस पार्टी का काफ़ी सुनहरा हो। इसलिए सरकार को ऐसे गरीब और निचले तबके के लोगों के लिए काफ़ी कुछ करने की आवश्यकता है। अगर अभी नहीं हुआ तो इनका आने वाला भविष्य और आने वाला कई साल ऐसी ही ज़िंदगी जीने को मजबूर रहेगा।